Hello guys welcome back to another video. So guys कैसे हो आप लोग? आई होप सब बढ़िया होंगे यार।
निर्लज तू फिर आ गया।
तो गाइस मैंने एक वीडियो डाली थी आई क्विट free fire करके, तो उसमें से यार कुछ बंदों के कमेंट आए भाई कि free fire क्यों छोड़ा है, फिर मतलब क्यों नहीं डाला है free fire की वीडियो ऐसा वैसा। तो भाई सबसे पहले बता दूं, मैंने free fire वगैरह नहीं छोड़ा था यार। अगर तुम उस वीडियो को पूरा देखते ना तो तुम लोग को समझ आता कि मैंने उसमें क्या क्या बताया हुआ है। और उसमें कुछ कमेंट आए थे भाई मत करो क्विट ऐसा वैसा करके। तो सबसे पहले थैंक यू सो मच यार भाई जिन्होंने भी कमेंट वगैरह किए उसमें, थैंक यू सो मच भाई लोग, तुम्हारे लिए दिल से यार एकदम शुक्रिया। और इस तरह अपना प्यार बनाए रखना और
Thanks. Love you.
लाइक भी करना वीडियो को। बाकी गाइस जिन्होंने Subscribe नहीं किया प्लीज़ Subscribe कर देना। और इस वीडियो में मैं तुम लोग को देने वाला हूँ एक बहुत ही तगड़ी headshot setting free fire की, एमुलेटर पीसी की। सो इस वीडियो में जो सेटिंग भेजी सब जिस सब्सक्राइबर ने, भाई ने बोला है कि यार ये जो सेटिंग है ये लो एंड डिवाइसेस के लिए काफ़ी तगड़ी है, मतलब जिनके पास भी Low End pc या फिर लैपटॉप है तो तुम्हारे लिए ये सेटिंग बहुत ही तगड़ी होने वाली है। और अब ऐसा क्यों है कि मैं आगे बताऊंगा तुमको। और जो बैकग्राउंड में तुम लोग गेम प्ले देख रहे हो ये इसी सेटिंग का गेम प्ले है भाई, बहुत ही तगड़े इसमें headshot लग रहे थे और काफ़ी सेंसिटिविटी भी काफ़ी बढ़िया थी, एकदम स्टेबल थी। सो एंड तक देखना इस, इस वीडियो को। अगर चैनल पे पहली बार हो भाई प्लीज़ Subscribe कर देना, साथ में बेल आइकन कॉल पे सेट कर देना। और अगर इस वीडियो से कुछ भी हेल्प मिलती है, फिर कुछ भी थोड़ा सा भी इस वीडियो से कुछ सीखने को मिलता है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। तो अभी चलते हैं अपने सेटिंग की ओर। So let's go. So guys सबसे पहले तो यहाँ पर तुम सेटिंग देख लो, जो सब्सक्राइबर ने सेटिंग भेजी है, भाई के चैनल का नाम है एस आर के एफ एफ। तो बिग शाउट टू भाई को। और यहाँ पर भाई ने साफ साफ लिखा हुआ है low end P C god setting, और यहाँ पर एमुलेटर का रेजोल्यूशन भी दिया हुआ है जो कि सबसे लो वाला रेजोल्यूशन है, और डी पी आई वगैरह एक्स वाई सब कुछ दिया हुआ है। सो गाइस इस तरह तुम अपनी सेटिंग भी कमेंट कर सकते हो ताकि मैं तुम्हारी सेटिंग भी अगली वीडियो में ट्राई करूँ। सो इस तरह अपनी सेटिंग भी कमेंट कर देना एकदम डिटेल में। सो यहाँ पर सेटिंग अप्लाई करते हैं। तो गाइस सबसे पहले जो सेंसिटिविटी जनरल की है वो यहाँ पर जीरो रखनी है और रेड डॉट भी यहाँ पर जीरो रख लेना है। अब यहाँ पर जनरल की सेंसिटिविटी दी नहीं है, बट जिस हिसाब से एक्स और वाई है मैं उस हिसाब से बता रहा हूँ। यहाँ पर जनरल जीरो रखना, अगर तुमको कम लगे तो उसको बढ़ा लेना बाद में, ठीक है। और उसके अलावा यहाँ पर तुमको आ जाना है की मैपिंग पे, कंट्रोल में यहाँ पर कुछ भी नहीं था। सो यहाँ पर इस पर राइट क्लिक करना और यहाँ पर जो प्रॉपर्टीज़ में जो एक्स वाई की पोजीशन दी है, एक्स यहाँ पर एटी पे है, वाई यहाँ पर सिक्सटी पे है। और जो यहाँ पर माउस की एक्स और वाई सेंसिटिविटी है गाइस वो यहाँ पर है, एक्स सेंसिटिविटी है यहाँ पर टू पॉइंट सिक्स थ्री पे, ठीक है। और जो यहाँ पर वाई सेंसिटिविटी है गाइस, वाई है यहाँ पर टू पॉइंट सिक्स फाइव पे। और गाइस यहाँ पर जो ट्वीक्स है, ट्वीक्स यहाँ पर डिफॉल्ट से थोड़ी सी यहाँ पर ज़्यादा है, मतलब मिलती जुलती ट्वीक्स है सिक्सटीन फोर फिफ्टी एट। ये ट्वीक्स भी भाई बहुत ही नेक्स्ट लेवल है, काफ़ी बढ़िया ट्वीक्स है ये भी। तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया ट्वीक्स है, इसको ट्राई कर लेना। सो गाइस देखो यहाँ पर की मैपिंग में बस इतना ही है, इसके अलावा कुछ भी यहाँ पर की मैपिंग में नहीं है। तो इसको सेव वगैरह कर लेना है। सेव वगैरह करने के बाद यहाँ पर अब तुम लोग को आ जाना है अपने एमुलेटर की सेटिंग पे। सो गाइस यहाँ पर एमुलेटर सेटिंग पे आने के बाद डिस्प्ले पे आना है। डिस्प्ले में आने के बाद क्या जो रिजोल्यूशन है वो यहाँ पर सबसे लो वाला रखना है, जैसे कि मैंने तुमको बताया स्टार्टिंग में। और लो लो रिजोल्यूशन रखने का यही फ़ायदा है कि यार देखो जिनके पास भी Low End pc है उनके में काफ़ी सही से ये चलेगा गेम और बिना किसी lag के। और एमुलेटर के D P I four forty रख लेनी है। इसको सेव करने के बाद तुम लोग को अपना एमुलेटर स्टार्ट कर लेना है। और उसके अलावा जो सेटिंग है गाइस माउस पॉइंटर की है फोर नंबर पे। सो यहाँ पर माउस पॉइंटर मतलब माउस सेटिंग सर्च करना है यहाँ पर। आ, उसके बाद यहाँ पर जाना है तुम लोग को यहाँ पर एडिशनल माउस ऑप्शन पे, फिर जाना है तुम लोग को इस पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर पॉइंटर ऑप्शन पे जाना है और पॉइंटर ऑप्शन पे गाइस ये पॉइंटर स्पीड जो होती है इसको फोर नंबर पे रख लेना तुम लोग। ये मेरा पहले से सेट है तो मैं इसको मतलब सेव वगैरह कर मतलब ओके वगैरह कर लेना, तुम्हारा अप्लाई हो जाएगा। और जिनके पास गेमिंग माउस है guys one thousand D P I फिर एट हंड्रेड डी पी आई तुम रख सकते हो इस सेटिंग के लिए जिनके पास गेमिंग माउस है। और जिनके पास गेमिंग माउस नहीं है तुम लोग को कुछ नहीं करना है, जो मैं तुमको बता रहा हूँ वही तुम करते रहना, ठीक है। और गाइस अगली सेटिंग यहाँ पर तुम सर्च करना कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल में एस ऑफ एक्सेस जो सेटिंग होती है वहाँ पर जाना है। और उसके बाद यहाँ पर जो माउस सेटिंग होती है इसमें माउस, ठीक है, मेक योर माउस वाला उस पर क्लिक करना, फिर सेटअप माउस कीज़ पे क्लिक करना है।
Always scan this section.
और गाइस यहाँ पर जो टॉप स्पीड और जो एक्सेलरेशन होता है ना दोनों ही यहाँ पर लो पे रख लेने, मतलब स्टार्टिंग पे रख लेने हैं जीरो पे। सो इसको सेव वगैरह करने के बाद तुम लोग को देखो अपने गेम में आ जाना है। और भाई ने यहाँ पर देखो ये सेटिंग इतनी ही थी, ठीक है, अभी सेटिंग इतनी है। और अभी तुम जब गेम में जाओगे तो अपनी ग्राफिक्स को यहाँ पर स्मूथ पे कर लेना, ठीक है, जो ग्राफिक्स होते हैं यहाँ पर स्मूथ पे कर लेना और जो उसका एफ पी एस होता है उसको हाई पे रख देना, क्योंकि यहाँ पर भाई ने बोला है, क्योंकि और एक प्रॉपर Low End pc वाली सेटिंग है तो ये सब तुमको कर लेना है, यहाँ पर देख सकते हो। और जिनके पास गेमिंग माउस नहीं है उनके लिए भी ये सेटिंग काफ़ी बढ़िया है, तो उसको ट्राई करना। सो गाइस यही था इस वीडियो में, आई होप तुमको वीडियो पसंद आएगी। अगर इस वीडियो से कुछ भी हेल्प नहीं है, फिर इस वीडियो से तुम्हारे हेडशॉट रेट कुछ भी बढ़ा है तो प्लीज़ मुझे कमेंट बताना। और वीडियो कैसी लगी बता देना कमेंट में। अगर इस वीडियो से थोड़ी भी हेल्प मिली प्लीज़ लाइक कर देना, चैनल पर अगर पहली बार हो प्लीज़ Subscribe कर देना। तो मैं मिलता हूँ तुमसे अगली वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thanks for watching, peace out.